Shakuntala सुनते ही हम सबको हमारी हिस्ट्री याद आ जाती है। इसी नाम से साउथ में एक फिल्म आई है शकुंतलाम। स्वागत है आपका असली बात मेरे साथ में। ये फिल्म साउथ की है। इसमें shakuntala का रोल samantha रुथ प्रभु ने किया है। राजा दुष्यंत का रोल dev mohan ने किया है। स्टोरी तो आप सबको पता ही होगी, अगर नहीं तो चलो मैं आपको बता देती हूँ। महर्षि विश्वामित्र एक वन में घोर तप कर रहे थे प्रभु को प्रसन्न करने के लिए। राजा इंद्र ने उनके तप को भंग करने के लिए मेनका को भेजा। मेनका अपने काम में सफल भी हो गई और बाद में उसको एक पुत्री हुई। पर विश्वामित्र समझ गए थे कि ये उनको मोहित करने के लिए था, तो उन्होंने मेनका को छोड़ दिया और वापस तप करने के लिए चले गए। तब मेनका ने भी उस कन्या को जंगल में ही छोड़ दिया और वह वापस स्वर्ग चली गई। वहाँ जंगल से उसे एक महर्षि ने लिया और उसको बड़ा किया, बिल्कुल अपनी बेटी की तरह। वो जवान हुई तो राजा दुष्यंत एक दिन आश्रम में आए। shakuntala को देखते ही राजा दुष्यंत को उनसे प्यार हो गया। उन्होंने कहा कि हम दोनों गंधर्व विवाह कर लेते हैं, ये प्रकृति ही हमारे विवाह की साक्षी होगी। उन दोनों ने गंधर्व विवाह कर लिया और फिर shakuntala प्रेग्नेंट हो जाती है। राजा दुष्यंत उसको अपनी एक अंगूठी देते हैं और कहते हैं कि मैं जल्द ही वापस आऊँगा, और वो वापस महल लौट जाते हैं। इस बीच ऋषि दुर्वासा आते हैं आश्रम। shakuntala उनको ढंग से मिलती नहीं है क्योंकि वो राजा दुष्यंत के ख्यालों में खोई हुई होती है। महर्षि दुर्वासा shakuntala को श्राप दे देते हैं कि जिसके ख्यालों में तुम खोई हुई थी वो तुम्हें भूल जाएगा। shakuntala अपने ख्यालों में इस तरह खोई हुई थी कि उसे आभास ही नहीं होता कि उसे श्राप मिल गया है। shakuntala कई महीनों तक राजा का इंतजार करती है। जब राजा लौट कर नहीं आता तो एक दिन वह फैसला करती है कि वह खुद ही महल जाएगी। महल जाने के रास्ते में उससे अंगूठी गुम हो जाती है और उसे पता ही नहीं चलता कि अंगूठी गुम हो चुकी है। जैसे ही वो महल पहुंचती है तो राजा दुष्यंत उन्हें पहचानने से इनकार कर देते हैं। भरी सभा में shakuntala का अपमान होता है। वो रोती हुई जंगल में चली जाती है, वहीं अपने बच्चे को जन्म देती है। इस बीच राजा को एक मछुआरे से अपनी दी हुई अंगूठी मिलती है। उसको देखते ही उनको सब याद आ जाता है। फिर राजा हर तरफ अपने सैनिक भेजते हैं shakuntala को ढूंढने के लिए, पर वो मिलती नहीं। कई सालों बाद दुष्यंत को shakuntala पहाड़ पर मिलती है। वो एक आश्रम में रह रही होती है। उनका बेटा भी 3 से 4 साल का हो चुका होता है। तब वो shakuntala से मिलते हैं। shakuntala पहले तो उन्हें अपने अपमान के लिए माफ़ नहीं करती, पर बाद में आश्रम के महर्षि उनको बताते हैं कि महर्षि दुर्वासा ने आपको श्राप दिया था, इस वजह से राजा दुष्यंत आपको भूल गए थे। फिर shakuntala राजा दुष्यंत को माफ़ कर देती है और वो दोनों राज्य में लौट जाते हैं। तो ये थी स्टोरी। ऐसी ही स्टोरी है फिल्म की, 19-20 का फ़र्क है बस। फिल्म के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं। फिल्म का VFX अच्छा नहीं है। जो राक्षस दिखाए हुए हैं वो कहीं से राक्षस नहीं लगते, कुछ चीज़ें रियल नहीं लगती और 2-3 गाने हैं जो काफ़ी बकवास है। एक्टिंग सभी ने ठीक की हुई है। फिल्म में थोड़ा बहुत रोमांस है जो कि अगर आप फैमिली के साथ भी जाएं तो चल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। फिल्म 2 घंटे 15 मिनट के आसपास की है। मैं इस फिल्म को 10 में से 7 ही स्टार दूंगी। अगर आपको स्टोरी आज तक नहीं पता थी तो आप ये movie एक बार ज़रूर देखें, और अगर आपको पता थी फिर भी आप देख सकते हैं, वन टाइम वॉच movie तो है ये। तो दोस्तों ये था आज का रिव्यू। movie थिएटर्स में लगी हुई है, आप लोग देखें तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको फिल्म कैसी लगी। तब तक के लिए धन्यवाद एंड स्टे ट्यून्ड।